हेलो एवरिएट विद एम सिंग मैं मैं अप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं वो हमिशा की तरह बैंग मैं मैं आ गई हूं आप दोनों की आज की इनर्जी लेकर देखते हैं कोलेक्टिव लवबल पे आप दोनों की आज की energies कैसे रहने वाली है so इस deck को मैं करूंगी randomly two parts में divide और हम देखेंगे आपकी energy और आपके person की energy Queen of Cups 10 of Wands 9 of Swords 6 of Wands The Word Overall Energy Ace of Cups तो आज के दिन आपकी energy कैसी है देखें दिन की शुरुवात तो आपकी काफी अच्छी जा रही है काफी nurturing, caring energy है या तो आपको कोई care कर रहा है या आप किसी की care कर रहे है थोड़े time के बाद ऐसा हो सकता है कि आप किसी बात को लेकर बहुत जादा overthinking करें और आपको ऐसा लगे कि यार मुझे नहीं सोचना है इस सोच से भी problem हो रही है मुझे burden फील हो रहा है मुझे बहुत जादा बोज लग रहा है मुझे कहीं कुछ और करना है थोड़े time के बाद हो सकता आप कहीं बाहर निकल जाए या आप कोई other activity में अपने आपको busy कर ले कुछ लोगों के लिए आज का दिन ऐसा होगा जैसे suddenly आप कहीं बाहर चले जाएंगे travel करने, घूमने, फिरने या suddenly किसी का साथ मिलेगा और अब कहीं निकल लेंगे तो कुछ इस तरह की energy है आज के दिन में आप में से कुछ लोगों को कोई burden या कोई बहुत बड़ा काम सौपा जा सकता है इसा हो सकता है कि आपको नहीं करना है बट आपके उपर डाल दिया गया कोई burden और आप उसको ढो रहे है suffering की भी energy है कुछ लोग आज के दिन में emotionally बहुत lost हो सकते है तो ये है आज की energy मेरे viewers की success का card है तो कुछ situations में आपके साथ success आपको achieve हो सकती है या तो अगर आपने कोई interview दिया है कहीं आप या आप कोई रिष्टा देखने गए है या आपकी तरफ कोई रिष्टा देखने आ रहा है या आपका person आपको message कर रहा है कुछ इस तरह के energies हैं यहाँ पर देखे सबकी situation एक जैसी नहीं होती इसलिए मैंने examples दिये है आपके person की तरफ पहला card है nine of pentacles दूसरा card है night of wands तीसरा card है the moon फोर्थ card है page of cups and bottom of the deck है page of swords overall energy is five of cups आपके person emotionally lost नजर आ रहे हैं हो सकता है कि आपको mirror कर रहे हो हो सकता है आप उनको mirror कर रहे हो page की energy आज के दिन बहुत सारे लोगों के person आपको spy भी करेंगे और आपके तरफ लोट कर आ भी सकते हैं message कर सकते हैं आपके तरफ plus emotions बहुत हाई हैं तो कुछ उनके hidden emotions बाहर आ सकते हैं कुछ ऐसे emotions जो कि उन्होंने आज तक आपसे share नहीं किये suddenly आपसे कुछ दो चार लाइन ही सही कुछ ऐसा बोल दें जिससे कि आपको और deeply वो चीज़ें affect करें या तो in a positive way या in a negative way बट यहां पर अपने deep emotions बाहर निकाल सकते हैं साथ ही साथ आज के दिन आप में से कुछ लोगों के person को financial benefit होता नजर आ रहा है ऐसा लग रहा है जैसे कि कुछ तो ऐसा होगा इनके life में जो कि इनको benefit देगा या फिर यह कोई decision ऐसा लेने वाले हैं जिसकी वज़े से आगे चलके आप दोनों को benefit हो सकता है यह है आज की energy hope आपको guidance मिली हो मिलते हैं बड़ी reading में till then take care